गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, अगर आप क्लास ट्वेल्थ में पढ़ते हैं और आप क्लास ट्वेल्थ में व्यवसायिक से पढ़ते हैं और आपने जो है कि सब्जेक्ट लिया है नर्सरी, तो आप इस चैनल को जो है कि सब्सक्राइब कर सकते हैं और इस नर्सरी सब्जेक्ट की जो है कि तैयारी कर सकते हैं। इसका यह द्वितीय प्रश्न पत्र है और नर्सरी शिक्षण का प्रशिक्षण एवं शिशु प्रबंध का पेपर है, 2022 का पेपर है, बोर्ड एग्जाम का पेपर है। तो इसको आज मैं जो है कि रिव्यू करने वाला हूँ। अगर आपको हल सही चाहिए होता है तो आप कमेंट में हमसे बोल सकते हैं। समय इसका पंद्रह घंटा तीन मिनट, पंद्रह घंटा जो है कि है और पूर्णांक इसका साठ का है। नोट प्रारंभ के पंद्रह मिनट परीक्षार्थियों के प्रश्न पत्र पढ़ने के लिए निर्धारित है। निर्देश सभी प्रश्न अनिवार्य हैं। पार्ट ए यानी खंड एक में जो कि आप देख सकते हैं प्रश्न प्रश्न नंबर एक दिया है, सीखने सीखने अधिगम को परिभाषित कीजिए। सीखने अधिगम के सिद्धांतों की व्याख्या उपयुक्त उदाहरण देकर कीजिए। शिशुओं का सीखना इन सिद्धांतों पर किस प्रकार प्रभावित होता है, तो ये आपको जो है कि बताना है। ये प्रश्न नंबर प्रश्न जो है कि आठ नंबर के लिए निर्धारित है। अब हम चलते हैं जो है कि आगे प्रश्न नंबर दूसरा। तो यहाँ पे प्रश्न नंबर दूसरा देख सकते हैं, शिशुओं को किस प्रकार की उत्तेजनीय शीघ्र आकर्षित करती है, यानी शिशुओं को किस प्रकार की उत्तेजनीय जो है कि शीघ्र आकर्षित करती है। शिशुओं के ध्यान को आकर्षित करने के लिए के लिए तथा पाठ में उनकी रुचि निरंतर बनाए रखने के लिए आप अपने पाठ का आयोजन किस प्रकार करेंगे करेंगी, तो ये आपको जो कि बताना है। अथवा करके दिया है, व्यक्तिगत को परिभाषित कीजिए। शिशु की व्यक्तिगत गठन में खेल की के क्या योगदान है, उदाहरण देकर स्पष्ट कीजिए। तो ये प्रश्न नंबर दूसरा है। हम जो कि आगे चलते हैं तो प्रश्न नंबर तीसरा यहाँ पे दिया है, आदतें किस प्रकार निर्मित होती हैं। शिशुओं में स्वच्छ स्वच्छता की आदत उनकी दैनिक क्रियाओं द्वारा किस प्रकार निर्मित की जा सकती हैं। अथवा करके एक और प्रश्न दिया है, ध्यान और रुचि में क्या संबंध है। ध्यान और रुचि में क्या संबंध है, इसके परिप्रेक्ष्य में शिशु के ध्यान की विशिष्टताएं यानी विशिष्टताएं लिखिए। शिशुशाला हेतु किस प्रकार के खेल उपकरणों का चयन करेंगी, उपयुक्त उदाहरण देकर समझाइए। तो ये आपको जो कि करना है तो आप कर सकते हैं। और हम चलते हैं प्रश्न नंबर आगे की ओर। और इधर दिया है खंड ब, यानी खंड क जो है कि समाप्त हो चुका है। अब खंड ब की ओर आ चुके हैं हम। नोट सभी प्रश्न दो अंक निर्धारित है, यानी सभी प्रश्न जो है कि दो अंक मिलेंगे आपको। प्रश्न नंबर चार, अपने कक्ष को स्वच्छ रखने के लिए शिशु द्वारा किए गए दो जो है कि क्रियाकलाप लिखिए। प्रश्न नंबर पाँच, अनैच्छिक ध्यान क्या है, यानी अनैच्छिक ध्यान क्या है वो आपको बताना है। प्रश्न नंबर छः, एक शिशु क्यों हकलाता है, यानी एक शिशु हकलाता क्यों है वो आपको बताना है। प्रश्न नंबर सात, आप शिशुओं की हल हल हकलाने की आदत को किस प्रकार दूर करेंगी, यानी शिशु को हकलाने की आदत किस प्रकार दूर करेंगी। शिशु को सामाजिक बनाने के दो तरीके लिखिए। शिशु को सामाजिक बनाने के लिए दो तरीके, मिट्टी तथा बालू से खेलकर शिशु में रचनात्मक कौशल किस प्रकार विकसित होता है। प्रश्न नंबर दस, जन्मदाता रुचि के दो उदाहरण लिखिए। प्रश्न नंबर ग्यारह, शिक्षण में पठार क्या है, यानी शिक्षण में पठार पठार जो है कि क्या है आपको बताना है। प्रश्न नंबर बारह, कहानी शिशु के ध्यान को अतिशीघ्र आकर्षित करती है, दो उदाहरण दो कारण बताइए।
प्रश्न नंबर तेरह, म अक्षर का बोध कराने के लिए एक चार्ट बनाइए, यानी म अक्षर का बोध कराने के लिए आपको एक चार्ट बनाना है। और प्रश्न नंबर चौदह, शारीरिक स्वच्छता पर एक शिशु गीत लिखिए, यानी शारीरिक स्वच्छता पर आपको जो है एक शिशु गीत लिखना है। प्रश्न नंबर पंद्रह, शैक्षिक खेल उपकरणों का अंकन कीजिए, यानी शैक्षिक खेल उपकरणों का जो कि अंकन करना है वो पर कर लीजिए। प्रश्न नंबर सोलह, शिक्षिका शिशुओं में देश प्रेम की भावना किस प्रकार विकसित करती है, दो तरीके लिखिए। प्रश्न नंबर सत्रह, प्रत्येक शिशुशाला में एक पशु पक्षियों का कोना होना चाहिए, दो कारण लिखिए। प्रश्न नंबर अठारह, वर्ष वर्षा ऋतु पर एक शिशु गीत लिखिए। प्रश्न नंबर उन्नीस, बहिम बहिर्मुखी शिशु के दो विशेषताएं लिखिए, यानी बहिर्मुखी शिशु के दो, दो विशेषताएं लिखना है। प्रश्न नंबर बीस, कला शिशु की भाषा है, विवेचना कीजिए। कला शिशु की भाषा है, विवेचना कीजिए। प्रश्न नंबर इक्कीस, बच्चा प्रश्न क्यों पूछता है? तो स्टूडेंट ये जो कि लास्ट प्रश्न था, बच्चा प्रश्न क्यों पूछता है। स्टूडेंट अगर आपको हल सही चाहिए होता है तो आप हमें कमेंट कीजिए, इस पर जो कि हल सही वीडियो बना देंगे। तो स्टूडेंट अब तक के लिए इतना ही, मिलता है आपको नेक्स्ट वीडियो में। Good bye.